दोस्तों तैयार हो जाइए, आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी है। आज जो है UPPCS 2023 का Notification जारी हो रहा है दोस्तों। अब जो है समय हमारे पास नहीं है। इसमें क्या-क्या मुख्य चीजें आज आप लोग Notification में देखेंगे, इस पर हम लोग डिटेल बातचीत करेंगे। 173 पद हैं और इसमें एसडीएम की, डिप्टी एसपी की कितनी सीटें हैं उस पर हम लोग डिटेल बातचीत करेंगे। और दोस्तों सिलेबस में क्या है, कुछ सुगबुगाहट है, उस पर हम लोग बात करेंगे। आज शाम को सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Abhiyaan Civil Services में। मैं Dhananjay Singh आप सभी का स्वागत करता हूं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। इसमें दोस्तों ये आप देख रहे हैं Notification, अभी न्यूज़पेपर वाला जो Notification होता है, बहुत सारे लोग जो नए हैं उनको नहीं पता होगा, तो न्यूज़पेपर का Notification होता है वो आप यहाँ पर देख लें कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग विज्ञापन संख्या जो है A one oblique E dash one oblique two zero zero, two zero two three, ये सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा पीसीएस दो परीक्षा 2023 संक्षिप्त विज्ञापन इसका आता है न्यूज़पेपर में। इस परीक्षा का विस्तृत विज्ञापन जो है 3/3 से आयोग की वेबसाइट पर U P P S C dot U P dot N I C, यानी कि आज कितनी तारीख है, आज आपकी 2 है, कल ये आ जाएगी, जिसमें ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया, शुल्क जमा करने की प्रक्रिया, जाति प्रमाण पत्रों का प्रोफार्मा, प्रारंभिक तथा मुख्य परीक्षा के विषय एवं पाठ्यक्रम, परीक्षा केंद्रों के जिलों के नाम, आरक्षण, आयु आदि इसमें दिए गए हैं। अभ्यर्थी विस्तृत विज्ञापन देखने के अर्ह एवं अर्ह होने के लिए <clears throat> आवेदन करें। रिक्तियां का विवरण जो है 173 दी गई हैं। रिक्तियों की संख्या परिस्थितियों और आवश्यकता अनुसार बढ़ सकती है। ये लगभग जो है 400 के आसपास ये वैकेंसी हो जाएगी। तो इस पे परेशान नहीं होने, ऐसे ही 100 पे, 150 पे, 110 पे इस तरीके से वैकेंसी आती है, ठीक है ना। शैक्षिक योग्यता की बात करें तो ये सारी चीजें, आयु सीमा, सब कुछ आपको दिया रहेगा। हाँ, कुछ लोग जो है पूछते हैं कि उनका जो है डेट ऑफ बर्थ के आधार पर, तो 1 जुलाई 2023 को 21 वर्ष की आयु पूरी हो जानी चाहिए और जिनका जन्म जो है 2 जुलाई 1983, ठीक है ना, इसके बाद हुआ हो, इसके पूर्व तथा 1 जुलाई 2002 के बाद का नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो ऐसे लोग जिनका डेट ऑफ बर्थ जो है 83 से 2 जुलाई 1983 से बाद के हो, ठीक है ना। तो ये सब आप लोग डेट ऑफ बर्थ आदि मिला लीजिएगा। बहुत सारे आरक्षण भी होते हैं। ऑनलाइन आवेदन की तिथि जो है तीन से तीन तीन दो हजार तेईस से लेकर के और 3/4/2023 तक, यानी एक महीने तक रहेगी। और आवेदन करने की अंतिम तिथि जो है वो छह चार 6 अप्रैल है, लेकिन आप लोग पहले ही हफ्ते में होली से पहले ये आवेदन कर लें। ये आज 1 मार्च 2023 को ये नोटिफिकेशन दिया गया है प्रयागराज के न्यूज़पेपर में। क्लियर है ना? तो इसको आप लोग ध्यान में रखेंगे। और भी हमारे विभिन्न कार्यक्रम चल रहे हैं दोस्तों, जैसे नौ सौ निन्यानवे प्रश्नों की एमसीक्यू सीरीज चल रही है, उससे आप जुड़ सकते हैं। हमारे ढेर सारे बैचेज आ रहे हैं, फाउंडेशन बैच है, आ, ये हमारा जो है रामबाण बैच है, इससे जुड़ जाइए, जो हम लोग 60 दिन में आपको कंप्लीट प्रिपरेशन कराएंगे, इस पे आप जुड़ सकते हैं। साथ ही हमारा जो है फाउंडेशन बैच है पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे का, जिसमें आप जो है प्री मेंस एसे हिंदी सब कुछ, टेस्ट सीरीज सब कुछ इस पर अवेलेबल है। हमारा निबंध का बैच है, और भी हमारे मैगजीन हमारी आ गई है, मैगजीन जरूर आप लोग देख लें, ऐप डाउनलोड करके मैगजीन फरवरी की भी, जनवरी की भी और मार्च की भी आज आ जाएगी, ठीक है ना। तो तीनों और ये एमसीक्यू सीरीज पे जल्दी मिलते हैं हम लोग। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के बीच शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। और जैसे कि आ, मैंने बताया था कि सीटों की संख्या और इन सब की जानकारी आपको कल मिल जाएगी। जो आ, ये एसडीएम की कितनी सीटें हैं, एसडीएम की और डिप्टी एसपी की मिला के साठ प्लस सीटें हैं, ठीक है ना। ये एक जानकारी है, देख लीजिएगा आप लोग, साठ प्लस सीटें जो हैं एसडीएम डिप्टी एसपी दोनों मिला करके जो अभी तक आया है। और ये कुछ सीटें हैं आ, आपकी आ, और क्या जानकारी थी, आ, ये था कि आप जो है सिलेबस को लेकर के जो है यूपी स्पेशल ही सुनने में आ रहा है। सिलेबस जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा यूपी स्पेशल की ही मैक्सिमम चीजें सुनने में आ रही हैं। करंट अफेयर्स के कुछ पार्ट होंगे, कुछ पार्ट जो है आप एक बार कमेंट बॉक्स में बताइए क्या किसी को जानकारी है तो। अभी क्या है कि मुझे जहां तक जानकारी मिली है, यूपी स्पेशल जो बेसिक है वो एक पेपर फाइव में हो जाएगा, ठीक है ना। और यूपी स्पेशल जो है ये सिक्स होगा, जिसमें आपके करंट अफेयर्स, इकोनॉमी आदि से मुद्दे, एनवायरनमेंट आदि से मुद्दे जुड़े होंगे। तो आ, एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।